अब देखो इस सवाल के अंदर आप देखोगे ना तो थोड़ा सा रेशो भी आ गया, वैसे बहुत ज्यादा नहीं है, ये दो ही सवाल रेशो के हैं। कहता है कंपनी का टोटल एसेट टर्नओवर रेशो, चलो मैं इसको बाद में कर देता हूँ, इसको ना पोस्टपोन अगली क्लास के लिए रख देता हूँ। Total asset turnover ratio, formula क्या होता है एसेट टर्नओवर रेशो का वो पता होना चाहिए। Fix operating cost balance sheet दे रखा है, क्या निकालना है, company different leverage given in the face of value of share 10 रुपए। आपको डिफरेंट टाइप ऑफ leverage निकालना है। डिफरेंट टाइप ऑफ leverage कौन कौन से होते हैं, ऑपरेटिंग, कंबाइंड, वो निकालना है।
फाइनेंस।
सारी चीजें जानकारी थी, लोन पे इंटरेस्ट यहाँ से निकालना है। इस क्वेश्चन को मैं अगली क्लास में ले लूंगा, ठीक है। इससे बेटर है पहले हम वो वाले क्वेश्चंस कर लें जो हमने कर लिए हैं और हमें आते भी हैं, क्योंकि हर बार नए क्वेश्चन कराऊंगा तो आप बोलोगे सर बार बार नए नए आ रहे हैं। ये लो जी, अब मजे की बात देखो, आपको तो वो बना के भी दे रखा है जो हमें बनाना होता है। You are required to calculate different leverage both of the firm and also comment the their relevant risk position. तो सिंपल सी बात है, जिसका leverage ज्यादा होगा उसका रिस्क ज्यादा होगा और जिसका leverage कम होगा उसका रिस्क क्या होगा, कम होने वाला है। तो आपको दो फर्म दे रखा है PQR, तो आप सब कुछ दे दिया यहाँ पे। तो अब भाई यहाँ पे क्या करना है, सिर्फ फॉर्मूला ही तो लगाना है आपको। फॉर्मूला DOL, DOL किसका लगाओगे सर, DOL होता है कॉन्ट्री, तो सर पहले का हम निकाल लेते हैं, कंट्रीब्यूशन कितना दे रखा है, देखो यहाँ दे रखा है और EBIT भी दे रखा है, तो 300 डिवाइडेड बाय यानी 2 आ गया। अब DCL निकालो, वो भी दे रखा है सर। ये प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो है ना, यही EBT भी बोल लो इसको, ठीक है। तो 150 डिवाइडेड बाय 100 कितने, अच्छा 150 डिवाइडेड बाय 100 1.5। अब कंबाइंड इंटू कर दो ना DCL, ये DFL होगा, ये तो ये DFL होगा, तो ये आ जाएगा, इंटू कर दो 3 आ गया। बस ऐसे दूसरे फॉर्म का निकाल लोगे और जो ज्यादा है उसको आप बेकार बोल देना, बस ये था। तो ये क्वेश्चन भी आपको दे दिया जाता है होमवर्क में,
भैया बस दूसरे का निकाल के छोड़ दें।
कंपेयर करना है बस कि अगर ज़्यादा हुआ तो बोल देंगे किसी का financial leverage ज़्यादा हुआ, किसी का ऑपरेटिंग, तो बोलेंगे पॉइंट ऑफ financial leverage ये कंपनी अच्छा है क्योंकि इसका कम है, operating leverage से वो है, ठीक है। हाँ <clears throat> चलिए देखते हैं क्या कहता है क्वेश्चन। कहता है the Karnal आपका लिमिटेड है, manufacturing the full line of furniture है इसके पास, the average selling price दे रखा है पर यूनिट सेलिंग प्राइस, यानी इसने क्या दे दिया, सेलिंग प्राइस कितने दे दिए, 2500। इसके बाद कहता है वेरिएबल कॉस्ट वीसी दे दिया, कितने हो गए, 1500। ये क्वेश्चन समझाऊंगा करना। Fix cost of the company FC दे दिया 50 लाख, ठीक है। What will be the break even point of the company, तो break even point पीछे देखा था, क्या फॉर्मूला था, break even point. अब क्वेश्चन ने ये नहीं बोला कि अमाउंट में बताओ, यूनिट में बोल रखा है इन, तो फॉर्मूला क्या था, FC divided by, तो आप देखो यही निकल गया 50 लाख डिवाइडेड बाय 1000, ठीक है, तो 3 जीरो कट जाएंगे तो 5000 आ गया, ठीक है, समझ में।
बेसिकली क्या है?
कंट्रीब्यूशन पर यूनिट अभी नोट करोगे तो याद हो जाएगा आपको, कंट्रीब्यूशन पर यूनिट, ठीक है ना। चलो आगे देखते हैं, find out the degree of operating leverage. अगर हम सेल्स इतनी हो, इतनी हो और इतनी हो और इतनी हो, भैया इतनी सेल दे दिया कोई बात नहीं, निकाल देंगे, लाइन खींच देंगे और हर किसी का करते जाएंगे, तो ये भी आपका रहने वाला है। कहता है does the degree of operating leverage increase और decrease production of the sales level of the above break even point. बोलता है जो break even point आया है, ये 5000 यूनिट आया है, अगर इससे हम ऊपर बेचते हैं या इससे नीचे जाते हैं, देखो ये इससे नीचे चला गया और ये इससे ऊपर चला गया, तो क्या हमारा डिग्री ऑफ operating leverage आएगा चेंजेस? जी हाँ आएगा। What conclusion would you draw from the increase और डिक्रीज, आप क्या कंक्लूजन देंगे? तो भैया इंक्रीज के जब सेल्स होगा तो बोलेंगे हमारे लिए रिस्की कम हो जाएगा फर्म, और डिक्रीज सेल होगा तो हमारे लिए मोर रिस्की हो जाएगा। इंक्रीज करने पे बहुत तेजी से हमारे प्रॉफिट्स बढ़ जाएंगे और डिक्रीज करने पे बहुत तेजी से हमारे प्रॉफिट भी क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। तो इसके बारे में बुक्स के अंदर गिवन है, मैं आपको बुक्स के वाले आप एक बार बस रीड करना है थोड़े लिए आपको। By what percentage EBIT will be increase if the company sales should be increased by 10% and production and sales level 8000 unit। कहता है कि भैया आपका अगर सेल्स हमारा बढ़ जाए, कितना बढ़ जाए सेल्स हमारा, 10% बढ़ जाए, तो हमारा क्या होगा if production level of sales 8000 से काउंट करना, यानी अभी 8000 है और 8000 से बढ़ा दो तो सेल्स बोल रहा है कि 8800 हो जाए, तो क्या फर्क, what the percentage EBIT, EBIT में क्या इंक्रीज या डिक्रीज होगा। तो चलिए ये वाला पॉइंट तो मैं करके दिखा देता हूं, क्योंकि इसके मेरे लॉन्ग भी और शॉर्ट दोनों बताने हैं मुझे इसको, ठीक है। तो अगले पेज पे आ जाते हैं, इस वाले को कर लेते हैं, सिर्फ 8000 वाले को।
मैं सिर्फ थर्ड केस करने जा रहा हूं। तो इसने बोला कि भैया एक तो 8,000 वाले पे तो मैं पहले, जब तक हम फैसला नहीं ले सकते जब तक हम 8,000 पे नहीं जाएंगे। तो अगर मैं 8,000 पे आ जाऊं तो 8,000 के हिसाब से हमारा जो सेल्स है, that is sales हमारा कितना था 8,000 और इनटू में 2,500 है ना, माइनस वेरिएबल कॉस्ट क्या हो जाएगा 8,000 इंटू में 1,500, ये आ जाएगा कंट्रीब्यूशन। मल्टीप्लाई करने लग जाओ आप, माइनस में फिक्स कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट यहाँ भी रहने वाला है 50 लाख और यहाँ भी रहने वाला है 50 लाख। चलिए जी, वो ये क्या है 20 लाख है, इतना कम थोड़ी होगा, 20 लाख में तो नुकसान ही हो जाएगा।
20 लाख। 20 लाख ही अलग है।
50 लाख वो और 20 लाख ये,
20
2.5 करोड़ होगा।
और 6 0।
हाँ तो फिर 20 लाख थोड़ी हुआ, 20 और 6 0,
2।
2 करोड़ हो गया। और ये आ गया हमारा 120, 1 करोड़ 20 लाख, और ये आ गया हमारा 80 लाख, और ये आ गया हमारा 30 लाख। ठीक है, अब क्वेश्चन कहता है हमारा सेल्स बढ़ जाएगा, कितने परसेंट बढ़ जाएगा 10, तो 2.2 करोड़ हो जाएगा। मैं CR लिख रहा हूँ, 2.2 करोड़ का मतलब सेल्स कितना हो रहा है हमारा, तो सिंपल सी बात है सेल्स 10% बढ़ रहा है तो ये भी 10% बढ़ जाएगा। That is 1.2 का 10% अगर निकाल लें तो 1.32 CR आ जाएगा, और 2.2 में से माइनस 1.32 CR करेंगे तो 88 लाख रुपए आ गया। ये भी तो बढ़ जाएगा 10% हमारा। अब जो हमारा EBIT है, EBIT कितना आएगा हमारा 30, तो बोलता है बताओ कितना परसेंटेज EBIT increase होगा। तो अब फिर से वही फॉर्मूला लगा लो, परसेंटेज इंक्रीज जो होगा हमारा EBIT में, परसेंटेज चेंज कह लो या परसेंटेज इंक्रीज, तो क्या करेंगे इन दोनों के बीच में चेंज ले लेंगे, change EBIT divided by base जो है वो ले लेंगे, इंटू 100 कर देंगे। तो 8 लाख डिवाइडेड बाय बेस क्या माना मैंने 30 लाख, इंटू में 100, 30 इंटू 100 क्या आ गया 26 6.6, ये आ गया। अब DUL निकाल लो यहाँ पे, क्योंकि रिलेशन तो इन्हीं के बीच में है, तो DUL आ जाएगा 80 डिवाइडेड बाय 30 यानी 2.666। ठीक है, तो अब फॉर्मूला क्या बना यहाँ पे, अगर आपको निकालना है परसेंटेज चेंज इन EBIT, तो शॉर्टकट बन गया हमारा परसेंटेज चेंज इन EBIT में परसेंटेज, अरे क्या लिख दिया, परसेंटेज चेंज इन, आप उसी फॉर्मूले को देखो, चलो मैं वही पिछले वाला फॉर्मूला लिख देता हूं आपके सामने, आपका वहीं से निकल जाएगा। ये फॉर्मूला जो लिखा था ना यही काम करेगा। वैसे कहाँ गया भैया, कहाँ गया? देखो आपको चेंज इन सेल्स भी पता है, चेंज इन EBIT निकालना है, DUL भी पता है, तो इधर उधर अल्टा पल्टा करके तो निकाल ही सकते हैं ना। तो मैं अगर यही फॉर्मूला रखूं तब भी आ जाएगा। तो आ जाते हैं चलिए, या फिर इसका चलो क्या था, percentage change in sales is equal to क्या बताया था बताओ, percentage change in EBIT divided by DUL, यही फॉर्मूला है। अब भैया DUL को इधर लिया या फिर आप EBIT को इधर ले आओ और सेल्स को इधर ले जाओ, ठीक है ना, मतलब कि मल्टीप्लाई हो जाएगा ना ये जाके, यानी परसेंटेज चेंज इन EBIT क्या आएगा, ये चेंज का डेल्टा का निशान बनाना, is equal to DOL multiply percentage change in sales. तो आप ध्यान से देखो DUL कितना है हमारा 2.66, परसेंटेज चेंज कितना था, क्वेश्चन ने बोला था ना आपको स्टार्टिंग में कि भैया हम परसेंटेज चेंज कितना करना चाह रहे हैं, तो भाई 10% तो हमें इतना झमेला ही नहीं पालना था, 10% करना चाह रहे हैं, यानी ये देखो 26 पॉइंट जो कि हमारा यहाँ आ गया। तो हमें सिर्फ एक लाइन निकालते हैं, इस चक्कर में नहीं पड़ते, सिर्फ ये पता होता और डायरेक्ट हम यहाँ पहुंच सकते थे। लेकिन मैंने लॉन्ग भी बता दिया कि इस तरीके से बाय चांस एग्जाम में फॉर्मूला भूल जाओ तो आप ऐसे करके ऐसे निकाल देना, आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे उस केस में। ठीक है, क्लियर। चलिए सर, तो दो क्वेश्चन उसमें दे दिए मैंने होमवर्क में। ये 2011 में पूछा गया है, percentage increase earning per share, ये हम अगली क्लास के लिए बचाएंगे इस सवाल को, ये आपका होमवर्क में रखेंगे। मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा। देखो आपको क्या क्या दे रखा है, आउटपुट यानी सेल्स दे रखा है, selling per unit fix variable, यहाँ से पूरी स्टेटमेंट तैयार कर लोगे आप, और नीचे बोलता है तीनों कंबाइंड leverage टू कंपनीज के निकाल लो। हाँ, इंटरेस्ट निकालने के लिए आपको डिबेंचर की मदद लेनी पड़ेगी, तो ये होमवर्क में। और मान के चलो ये क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में ये leverage वाले क्वेश्चन 100% पूछा जाएगा, ऐसा कोई पेपर नहीं है जिसमें ना पूछा हो एग्जामिनर ने। अब ये कहता है कैलकुलेट परसेंटेज चेंज, ईपीएस वाले अभी रहने दो, अभी आज हमने परसेंटेज चेंज EBIT वाले सीखा है, मिक्स ना हो जाए, अगली क्लास में हम सीख लेंगे ईपीएस वाला, खत्म हो जाएगा फिर हमारा ये, इसलिए मैं इसको बचा के चल रहा हूँ।
सबसे मजेदार क्वेश्चन ये है, पता है ये कितने क्वेश्चन है? ये क्वेश्चन है टोटल 3 3 3 9 क्वेश्चन है ये, क्योंकि फिक्स कॉस्ट बोला कि सिचुएशन 1 में फिक्स कॉस्ट रखो, तो सिचुएशन फिक्स कॉस्ट एक बार इसके साथ ट्राई करोगे, फिर इसके साथ ट्राई करोगे, फिर 3 क्वेश्चन हो गए। फिर बोला फिक्स कॉस्ट आप ये रखो, फिर इसके साथ ट्राई करोगे, इसके साथ ट्राई करोगे, इसके साथ, कितने क्वेश्चन हो गए? 6। फिर बोला फिक्स कॉस्ट, फिर इसके साथ ट्राई करना, फिर इसके साथ, फिर इसके साथ, कितने हो गए? 9। बस सिंपल सा क्वेश्चन है, इसके लिए भी होमवर्क सिर्फ आपको क्या निकालना है, वही operating leverage, combined leverage. इस क्वेश्चन का जो मैं क्वेश्चन होमवर्क दे रहा हूँ इसकी मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा, अगर आपसे नहीं हो पाया तो आप वीडियो देख लेंगे उसको कि कैसे करना है। बाकी मेरे समझ से दिक्कत नहीं आएगी आपको। सिंपली आप 3 3 का पहले रख लेना सिचुएशन 1 और यहाँ पे 3 लाइन खींच लेना ऐसे और कर लेना, फिर सिचुएशन 2 फिर से 3 लाइन खींचना फिर कर लेना, फिर सिचुएशन सी और फिर 3 लाइन खींचना और उसके हिसाब से सबके कर लेने हैं आपको, ठीक है, फिक्स कॉस्ट वाले। चलो बढ़ते हैं आगे। Percentage change the company pay tax 35%, EPS की बात अभी बात करेंगे बाद में, और डेट्स दे रखा है इसको भी देख लेंगे बाद में, जो अभी सारे हो गए हैं वो देख लेते हैं। अब देखो यहाँ पे आ गया ना जो मैं पहले बता चुका हूँ, क्या आ गया ये। और एक बात और मजे की बात लिखूं, profit volume ratio is equal to contribution का परसेंटेज, ये हमेशा बराबर होता है। यानी वीसी अगर मैं आपसे पूछूं तो 60% यहाँ पे, ठीक है। operating leverage कंबाइन, ये भी हम अगले क्लास में करेंगे। यहाँ पे देखो आपको leverages के आंसर दे दिए, इंपॉर्टेंट है ये, मतलब हमसे हर बार सवाल में बोल रहा था ये leverage निकालो, बोल रहा अब ये leverage हम बता रहे हैं, अब तुम हमें सेल्स बताओ, अब तुम हमें EBIT बताओ, यानी मिसिंग करके। तो ये मैं इंपॉर्टेंट है, ये नेक्स्ट क्लास के लिए रख रहा हूँ। और कितने क्वेश्चन है देखना बुक में, अभी बुक आई नहीं है, मैं पुरानी बुक को ले रहा हूँ, पुरानी नहीं यही रहेगी, बुक चेंज नहीं होगी आपकी, 16 तक है। आगे थोड़े थोड़े से डिफिकल्ट आ गए हैं, 16 तक खत्म। 16 क्वेश्चन हो सकता है क्या जो मैं होमवर्क में लिख रहा हूँ, होमवर्क नहीं तो अगली क्लास में तो ये चैप्टर हो जाएगा फिनिश। इसमें भी गिवन है। तो 2 पॉइंट्स रह गए, एक भी जिसमें leverages दे रखे होते हैं और एक मेरे को परसेंटेज चेंज इन ईपीएस वाला बताना है, और एक मैंने बैलेंस शीट वाला छोड़ दिया जहां पे था return on asset turnover ratio वगैरह था वो। तो 3 टाइप के हैं वो फटाफट रेशो वाले तो आप एक बार ना रेशो जो दे रखे थे अगर क्वेश्चन दिखे तो आप पहले फॉर्मूला देख लेना, फिर मैं तो लिखूंगा यहाँ पे, तो फिर आपका हो जाएगा। इसमें एग्जाम्पल कितना, एग्जाम्पल नहीं कराया मैंने इस बार, स्टार्टिंग में हो गया एग्जाम्पल। ये चाहिए, इससे पहले देखना कितने एग्जाम्पल है, क्योंकि कई बार example as it is exam में उठ के आता है।
है ही नहीं, एक दो एग्जाम्पल है ना, चलो एग्जाम्पल भी ले लेंगे। तो सर ये चैप्टर हमारा 3 दिन में खत्म हो जाएगा। और मैंने आप सभी बच्चों को ना एक ये भी दे दिया कि हमारे चैप्टर्स कैसे चलेंगे, क्या क्या टाइम टेबल रहेगा। तो आप इस टाइम टेबल को और चैप्टर को तो आप अपने रजिस्टर में प्रिंट आउट मत निकालिएगा, मैं कहूँगा आप रजिस्टर। और हाँ, bcom प्रोग्राम का रिजल्ट आ चुका है सेमेस्टर 6 का, पहले ऑनर्स का आया था, अब आपका भी बहुत जल्दी आने वाला है, तो आपको चिंता करना स्टार्ट कर देना चाहिए। sol वाले तो नहीं, रेगुलर वाले तो करना चालू करें। sol का तो 10 से 20 दिन, 25, एक ये महीना पूरा जाएगा। बिजनेस स्टैट्स, बिजनेस मैथ्स, ये देखो financial management का मैंने कुछ ये टाइम टेबल बनाया कि भैया इस दिन शुरू करेंगे। जैसे मैंने बोला वर्किंग कैपिटल ये शुरू करूंगा इस दिन और इस दिन 10 जुलाई तक ये शुरू करूंगा। तो मैंने बीच में क्या करा, ये EOQ वाला टाइम खा लिया। मैंने कहा था leverages में हम टाइम कितना लगाएंगे, 5, लेकिन हम आपके होमवर्क 10 ईयर 1 ईयर सब करा दे तब भी 4 महीने पड़ जाएगा। तो ये जो मैंने डेज लिखे हुए हैं और आपका 30 अक्टूबर तक आपका क्या होगा, सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। और वही टाइम MWF TTS जो भी हमारा टाइम है MWF, उसी के हिसाब से सारे चैप्टर्स लिख लिए हैं, पहले से प्री प्लानिंग है। जो बच्चा छुट्टी करेगा तो ये मान के चलना 1-2 दिन आगे पीछे हो सकता है। तो मेरा टारगेट ये रहेगा leverage के बाद, ये 2 अगस्त को मेरा टारगेट था कि भैया इसको 2 अगस्त को स्टार्ट करेंगे, तो थोड़ा सा शिफ्ट हो गया, एक बार रिवाइज मैं इसको कर दूंगा थोड़ा सा फिर से। लेकिन आपका 30 और आपका जो टाइम टेबल डेट शीट भी आ चुकी है आपके एग्जाम की, तो एग्जाम का डेट शीट जो है वो है दिसंबर 15 से और जनवरी के बीच में आपका डेट शीट है। जो कैलेंडर आता है आपका उस कैलेंडर के हिसाब से हो चुका है। और बढ़िया बात है, इस बार हमारा सिलेबस कब खत्म हो जाएगा, अक्टूबर में। तो आप ये मत समझिएगा कि अक्टूबर में खत्म हो जाएगा तो बहुत छोटा सिलेबस है, हम उस सिस्टमेटिक हिसाब से चलेंगे। कुछ चैप्टर ऐसे भी हैं जैसे कैपिटल बस्टिंग में देखो मैंने 10 क्लासेस रखा है, 10 क्लासेस is equal to 1 महीना, और इसके बीच में छुट्टियां भी होगी। तो मान के चलो हमने 30 अक्टूबर तक का प्लानिंग करा है तो 30 अक्टूबर तक डेफिनेटली खत्म हो जाएगा। और आप सभी बच्चों को जिसको लगता है कि भैया हम 30 अक्टूबर तक हमारे अंदर सब्र नहीं है रुकने का, हम एक काम करते हैं, हम तो सितंबर में ही खत्म कर लें, तो सारे के सारी प्री रिकॉर्डेड मैंने ऑलरेडी डाली है और इसी बुक्स के जो नई वाली आपकी बुक्स आएंगी उसी की रिकॉर्डिंग है और सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे सीक्वेंस वाइज, और आपको 10 ईयर भी मिल जाएगा उसके साथ साथ। तो आपको उसमें टेंशन नहीं लेना कि अगर आप चाहते हो खाली बैठते हो, जैसे अभी छुट्टियां हैं कॉलेज की, तो आप चाहते हो कि यार हम फटाफट खत्म कर लेंगे नवंबर या दिसंबर, इस बार तो जनवरी में आपका सीए इंटर के कुछ बच्चों का पेपर क्लैश हो जाता है, कुछ बच्चों का सीएस का पेपर क्लैश हो जाता है, कुछ बच्चों का सीएमए, मतलब कुछ पेपर उस टाइम पे आ रहे होते हैं। तो अगर चाहते हो सारी वीडियो मैं डाल दूंगा, आप उससे अपना सिलेबस पहले खत्म कर सकते हो, लाइव में डाउट पूछ लो, लेकिन मैं सारी की सारी क्लासेस लाइव लूंगा। 4-5% रिकॉर्डिंग हो गई तो हो गई, लेकिन मैं लाइव लेके चलूंगा और आपको भी लाइव आना है ताकि आप इसी ड्यूरेशन के हिसाब से, इसी टाइम के हिसाब से अपने सिलेबस को क्या कर पाएं, एंड कर पाएं और आपको प्रॉब्लम ना हो। हम इस बार बुक पूरा करेंगे A to Z, बुक के साथ 10 ईयर भी पूरा करने वाले हैं A to Z, तो दोनों चीजें आपकी कवर हो जाएगी। तो इसलिए मैं गारंटीड कहता हूं कि पेपर इस बार का अच्छा जाएगा। तो अगला चैप्टर ईपीएस है, उसके बाद कॉस्ट ऑफ कैपिटल स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। ईपीएस इसके अंदर 4 क्लासेस रखा है, होपफुली 4 नहीं ये भी 3, कुछ दिन तो हम बचा लेंगे, क्योंकि बीच में एक आध दिन की मुझे छुट्टी देनी पड़ सकती है, तो मुझे लंबी क्लासेस लेके उसको कंपनसेट करूंगा, लेकिन आपका 30 तारीख को ही सिलेबस खत्म होगा, ठीक है। चलिए सर, हाँ वर्किंग कैपिटल और ये वाला हम पहले करा चुके हैं, तो जो बच्चे अभी आएंगे वो रिकॉर्डेड में से देख लेंगे, सो चल जाएगा, नहीं तो रिवीजन में भी हो जाएगा। और महीने के 2 टेस्ट का भी प्रोविजन है, तो जैसे leverage खत्म होगा तो एक टेस्ट रख लेंगे। हर महीने के हमने प्रोविजन बनाया है कि आपके एटलीस्ट 2 टेस्ट तो होंगे। तो leverage जैसे खत्म होगा चैप्टर, तो सभी बच्चे आप मान के चलिए नेक्स्ट संडे आपका एक टेस्ट हो जाएगा, that is आपका leverage. पहले वर्किंग कैपिटल का ऑलरेडी हम 2 टेस्ट ले चुके हैं, लेकिन नेक्स्ट संडे खत्म होते ही, मतलब ये जो संडे आ रहा है परसों ये नहीं, आपका ये अब मंडे क्लास होगा, वेडनेसडे होगा, वेडनेसडे के बाद फ्राइडे ले लेंगे टेस्ट, या फिर संडे के बाद मंडे एक टेस्ट ले लेंगे किसका, पूरे leverage चैप्टर का साथ के साथ। उसके अंदर आप 10 ईयर 1 ईयर सारी चीजें बढ़ के आओगे। क्लियर है सभी स्टूडेंट को, हर एक पॉइंट हर बच्चे को क्लियर हो गया। तो अगर आप इसी प्लानिंग के हिसाब से चलते हो तो आपका एग्जाम आपको पता ही नहीं लगेगा कि एफएम का आपको पढ़ना भी है, आपको लगेगा यार एफएम तो पढ़ ही रखा है, बस एग्जाम देना है। लेकिन अगर आप कुछ बच्चे आते हैं लास्ट में जो कि बोलते हैं 10 दिन पहले सर कुछ बता दो, पास होने का इंपॉर्टेंट बता दो, तो उस चीज का वेट मत करना आप। चलिए सर, किसी स्टूडेंट का कोई डाउट है अभी तक तो बताइए।